प्रिये मित्रों अज नंदपत्नी माता यशोधा की कथा कहेंगे जो कृष्ण की भी माता थी बशुष्रेस्ट द्रोन ने पदमयोनी ब्राम्हा सेह प्रातना की देव जब मैं पिर्थिवी पर जन्म धारन करू तो विशस्वर स्वेंग भगवान श्री हरी श्री कृष्ण चंद्र में परम्भक्ती हो इस प्रार्तना के समय द्रोनपत्नी धरा भी ओहीं खरी थी धरा ने मुक्षे कुछ नहीं कहा पर उनके अनु-अनु में भी एही अभिलासा थी, मन ही मन धरा भी पद्मियोनी से ही मांग रही थी, पद्मियोनी ने कहा तथास्तु ऐसा ही होगा इसी बर के प्रताप से धराने ब्रजमंडल के एक शुमुख नामक गोप एबं उनकी पतनी पाटला की कन्या के रूप में भारत बर्स में जनधारन किया उस समय जब की श्वेंग भगवान स्री क्रिस्न चंदर के अवतरन का समय हो चला था स्वेत वाराह कल्प की 28 चतुरुईग के द्वापर का अंध हो रहा था पाटला ने अपनी कन्या का नाम यसोधा रखा यसोधा का विवा ब्रजराज नंद से हुआ ये नंद पूर्वजन में वही द्रोन नामक बसू थे जिन्हें ब्रह्म्हा ने बर दिया था इनहीं यसोधा के पुत्र के रूप में आनंद कंद पर ब्रहम पुर्शत्तम स्वेंग भगवान स्री क्रिस्न चंद अवतिर्न हुए ज़ा सोधा को पुत्र हुआ है इस आनंद में सारा ब्रजधाम निभग्न हो गया छठे दिन यसोधा ने अपने पुत्र की छठी पुजी उसके दूसरे दिन कंश प्रेजित पुत्ना यसोधा नंदन को मारने आई अपना बिश पुरी तस्तन यसोधा नंदन के मुख में दे दिया किन्तु यसोधा नंदन बिश मैं दूध के साथ ही पुत्ना के प्रानों को भी पी गया सारी छोड़ते समय स्रीक्रिष्ण चंद को लेकर ही पुतना मधुपुरी की और दोरी आह उस्छन यह सोधा के प्रान भी मानों पुतना के पीछे-पीछे दोर चले यह सोधा के प्रान तभी लोटे तभी उनमें जीवन का संचार हुआ जब पुत्र को लाकर गोप सुन्द्रियों ने उनके बक्षस्थल पर रखा यसोदा ने स्नेह बस उस समय परमात्मा स्री कृष्ण पर गोप उक्ष भिराकर उनकी मंगल कामना की क्रम शह यसोदा अनंदन बढ़ रहे थे एवं उसी क्रम से मैया का आनंद भी प्रतिछन बढ़ रहा था स्री क्रिष्ण चद्न आज 18 दिन के हो गया आज मैया अपने पुत्र को एक विशाल सकट के नीचे पलने पर सुलाई थी इसी समय कंस्प्रेरित उतकष नामक दहताया उस गारी में प्रविष्ठ हो गया सकट को यसोदा अनंदन पर गिराकर वह उनको पीश डालना चाहता था पर इस से पूर भी एक शोदा अनंदन ने अपने पैट से सकट को उलट पिया इधर जब जननी ने सकट पतन का भेंकर सब्द सुना तो ये सोच बैटी कि मेरा लाल तो अब जीवित रहा नहीं बस ठाड मार कर एक बार्शित कार कर उठी और फिर सर्बथा प्रान सुन सी हो कर गिर पई बरी कठिनाई से गोप सुन्द्रियां उनकी मुर्चा तोरने में सफल हुई जननी का मनुड़त पुर्ण करते हुए क्रम सा स्री कृष्ण चंद्र बोलने भी लगे भुट्रू भी चलने लगे और फिर खरे हो कर भी चलने लगे इतने में बर्श पूरा हो गय ये सोधा रानी ने अपने पुत्र की पर्थम बर्श गाठ मनाई इसी समय कंस ने त्रिनावर्त देत को भेजा वहां आया और जसोधा के नील मनी को उड़ा कर आकास में चला गया ये सोधा मिर्थ बत्सा गव की भाती पिर्थवी परगीर परी इस भार जन नी के जीवन की आसा किसी को न थी पर जब सिक्रिस्न चंद त्रिनावर्त को चुर्ण बिचुर्ण कर लोटे गोपिया उन्हें देत के चिन भिन सरीर पर से उठा लाई तो तर्चन ये सोधा के परान भी लोटाए देखते देखते नील मनी दो वर्स दो महीने के हो गए पर अब नील मनी इतने चंद चल हो गए थे कि ये सोधा को एक चछन भी चैन नहीं गोपियों के घर जाकर तो न जाने कितने दही के भार फोर ही आया करते थे एक दिन मैया का वह दही भार भी फोर दिया जो उनके कुल में वर्सों से सुरक्षी चला रहा था जनिनी ने डराने के उद्जेश से स्री क्रिश्न चन्डर को उखल में बांधा इस बंधन को निमित बनाकर जसोदा के नील मनी ने दो अरजुन ब्रिक्षों को जर से उखार दिया फिर तो बजरबाशी ये सोदा नंदन की रक्षा के लिए अतिसे व्याकुल हो गए उतना से सकट से तिरनावर्थ से ब्रिक से इतनी वार तो नारायन ने नील मनी को बचा लिया अब आगे हैं इस गोकुल में तो एक छण भी नहीं रहना चाहिए गोकुल में प्रामस करके निश्या कर लिया कि बस इसी छण ब्रिंदावन चले जाना है यही हुआ यह सोधा आपने नील मनी को लेकर ब्रिंदावन चली आई ब्रिंदावन आने के पस्चात स्री क्रिस्न चंद्र की अनेको भुबन मोहनी लिलाओं का प्रकास हुआ इन अवसरों पर यह सोधा के हिर्दय में हर सत्वा दुख की जो धाराय पूट निकलती थी उनमें यह सोधा स्वेंग तो डूब ही जाती थी इस प्रकारेगारा वर्ष छो महिन यह सोधारानी के भावन को स्री क्रिस्न चंद्र आलोकित करते रहे किन्तु अव्या आलोक मधूपूरी जाने वाला था स्री क्रिश्न चंद्र को मधुपरी ले जाने के लिए अक्रूर जी आही गए हालगुंद वादसी की संद्या थी अक्रूर जी ने आकर अशोधा केहड़े परमानों अती कुरूर बज गिरा दिया बिदा होते समय असोधारानी की जो करूंद साथी उसे देखकर कौन नहीं रोपरा स्री क्रिश्न चंद के विरह में जननी जसोधा बिछित सी हो गई वे जर चेतन पसुपक्षी मनुस जो कोई भी द्रिष्टी के सामने आ जाता उसी से बशुदेव पत्नी देवकी को अनेको संदेश भेजती किसी पथिक ने ये सोधा का संदेश स्री क्रिश्न चंद से जाकर कह भी दिया शांतोना देने के लिए स्री क्रिश्न चंद ने उद्धब को भेजा उद्धवाय पर जन्नी के आशु पोश नहीं सके ये सोदाराने का हिर्दय तो अब कब शितल हुआ जब वे कुरूचत में स्री कृष्ण चंद से मिली राम स्याम को हिर्दय से लगार कर गोद में बैठा कर उन्होंने नब जीवन पाया श्री कृष्ण चंद अपनी लीला समेटने वाले थे इसलिए अपनी जन्नी ये सोदा को भी पहले से भेज दिया जब भानुनी नंदनी गोलोक बिहार नी श्री राधा किशोरी को ये विदा करने लगे तो गोलोक के उसी दिव्याती दिव्य विमाम पर जन्नी को भी बिठाया तथा राधा किशोरी के साथ ही ये सोदा अंतरध्यान हो गई गोलोक में पधार गई बोलिये जय स्री कृष्ण जय माताज सोदा जय स्री कृष्ण